जय हिंद, नमस्कार प्यारे दोस्तों, सभी दोस्तों का स्वागत है SSC Climax में। तो सभी लोग एक बार वीडियो को तेजी के साथ शेयर करेंगे और शुरू कर देंगे हम लोग आज की क्लास। तो भाई सभी दोस्त एक बार तेजी से क्लास को शेयर कर देंगे। और दोस्त हम लोग पढ़ रहे थे प्रॉफिट लॉस, कल थोड़ा सा सर दर्द था, तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी, इस वजह से कल की क्लास नहीं हो पाई। तो दोस्त आज की क्लास हम लोग पढ़ रहे हैं दोस्त प्रॉफिट एंड लॉस। तो सभी लोग एकदम एकदम भयंकर तरीके से जुड़ जाएंगे, क्लास को शेयर कर दीजिए। और आज की जो क्लास है बहुत ही शानदार, बहुत ही भयंकर होने वाली है, बहुत ही शा-, शानदार से शानदार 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 सवाल लेके आया हूं मैं आपके लिए। तो एक बार सभी लोग तेजी के साथ क्लास को शेयर करेंगे और दोस्त हम लोग बढ़ जाते हैं क्लास की तरफ। चलिए चलिए सभी लोग क्लास को शेयर कर देंगे भाई। और प्रॉफिट लॉस में जहां हम पढ़ रहे थे उसी के आगे से आज लोग हम लोग शुरू करते हैं। चलिए सभी लोग एक बार बताइए, जुड़ जाइए और बताइए सर हम लोग क्लास देखना शुरू कर चुके हैं, तो मैं क्लास को शुरू करता हूं। चलिए दोस्त, चलिए चलिए दोस्त क्लास की शुरुआत करते हैं और हम बढ़ते हैं आज के अपने पहले सवाल पर। देखिए पहला सवाल आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। देखिए सारे ही सवाल जो आपके रेलवे के एग्जाम में आए हुए हैं, सारे प्रीवियस ईयर सवाल एक से बढ़कर एक सवाल हैं। देखिए पहला सवाल अगर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, देखिए पहला सवाल अगर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, देखो पहला सवाल आरआरबी जूनियर इंजीनियर की परीक्षा का सवाल है। चलिए देखो पहला सवाल आपसे कह रहा है कि जब किसी वस्तु को पांच परसेंटेज के लाभ पर बेचा जाता है और इसे पांच परसेंटेज की हानि पर बेचे जाने की तुलना में पंद्रह रुपए अधिक का लाभ प्राप्त होता है, क्रय मूल्य बताइए। ये बताओ सीपी क्रय मूल्य हमेशा क्या होता है? क्रय मूल्य हमेशा होता है कितना भैया? क्रय मूल्य हमेशा आपका होता है हंड्रेड परसेंटेज। बताइए क्रय मूल्य आपका हंड्रेड परसेंटेज होता है कि नहीं होता? क्रय मूल्य हंड्रेड परसेंट होता है। देखिए अगर मैं बताऊं, अगर पांच परसेंट लाभ पर बेचा जाता तो एक सौ पांच परसेंट में बेचा जाता। बोला गया इसे पांच परसेंटेज की हानि की तुलना में, बताइए पांच परसेंटेज की हानि पर बेचेगा दोस्त तो कितने में बेचेगा? पंचानवे में बेचेगा। अब बताइए यहां से यहां तक परसेंटेज में कितना बढ़ रहा है? परसेंटेज में बढ़ रहा है कितना परसेंट? बीस परसेंटेज ना। देखो पंचानवे परसेंटेज की तुलना में एक सौ पांच में बेचेगा तो एक पांच कितना होगा? पांच परसेंट। और बताओ प्र-, अंतर बीस का, बोला गया पंद्रह रुपए अधिक प्राप्त होता है, तो क्रय मूल्य आपसे सीपी पूछा है। देखिए बीस पंचे बीस पंचे सौ, पंद्रह पचे पचहत्तर, ठीक है, पंद्रह रुपए अधिक प्राप्त होते हैं, पांच परसेंट तो पंद्रह पचे पचहत्तर सही जवाब होगा दोस्त, पचहत्तर, क्योंकि आपको पांच परसेंटेज की लगा पर पांच परसेंट की हानि, तो भैया कितने का अंतर होगा, सीधा सीधा, अच्छा दस परसेंटेज का अंतर होगा, सॉरी, सीधा कितने परसेंटेज का अंतर होगा, दस परसेंटेज का अंतर होगा, और कितना आ जाएगा, ये आएगा दस, सीधा से आपका सीपी कितना आ जाएगा, सीपी आ जाएगा डेढ़ सौ रुपए, ऑप्शन नंबर बी एक सौ पचास रुपए सभी का जवाब आना चाहिए दोस्त, एक सौ पचास रुपए एकदम सही जवाब है। चलिए देखते हैं किसी भी बच्चे का अभी तक जवाब नहीं आया। आपका आंसर क्या है दोस्त? आपका आंसर इस वाले सवाल का एक सौ पचास रुपए, क्योंकि पांच परसेंट लाभ और पांच परसेंटेज की हानि के बीच बीच सीधा सीधा दस परसेंटेज का अंतर है। अगर आप समझ पाए हो दोस्त तो बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर दो आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। सवाल नंबर दो देखिए, सवाल नंबर दो आपसे क्या कह रहा है बताइए सभी लोग। आंसर भी करना जरूरी है दोस्त, आंसर भी करना जरूरी है। देखिए बोला है पी ने एक वस्तु चार सौ रुपए में खरीदी, तो बताओ सीपी कितना हो गया, चार सौ रुपए में खरीदी, आपका सीपी हो गया चार सौ रुपए। बिल्कुल कनिष्का पटेल डेढ़ सौ रुपए, वेरी गुड बच्चा। देखिए उसके बाद देखते हैं किसी का जवाब नहीं आया। बोला है दस परसेंटेज के लाभ पर बेच दी, ठीक है भैया, अभी दस परसेंटेज के लाभ पर बेच रही है, खरीदी चार सौ में है, लाभ प्रतिशत कितना वृद्धि करना चाहिए कि उस वस्तु को चार सौ साठ रुपए में बिके, ये बताइए। चार सौ साठ रुपए में बिकेगा तो कितने का लाभ होगा भैया? प्रॉफिट परसेंटेज अगर हम निकालेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज निकालेंगे तो साठ का लाभ होगा कितने पर, चार सौ रुपए पर। तो भैया सौ पे कितने का होगा, डबल जीरो से डबल जीरो खत्म कर देंगे। बताइए प्रॉफिट कितना परसेंट होगा, लाभ कितना परसेंट होगा, लाभ होगा पंद्रह परसेंट। अब बताइए प्रॉफिट कितना परसेंट बढ़ा, प्रॉफिट बढ़ा कितना परसेंट, ये बताइए। पहले लाभ हो रहा था दस परसेंटेज, पहले लाभ हो रहा था दस परसेंटेज, अब लाभ कितना हो रहा है पांच पंद्रह परसेंटेज। तो भैया कितना परसेंटेज बढ़ा है, प्रॉफिट बढ़ा कितना परसेंट, प्रॉफिट बढ़ा आपका पांच परसेंट बढ़ा कि नहीं बता बताइए भैया। देखिए बोला है कितना परसेंट प्रॉफिट बढ़ा दे, पहले प्रॉफिट दस परसेंट हो रहा था, चार सौ साठ रुपए में बेचने पर पंद्रह परसेंटेज का लाभ होगा। इसका मतलब लाभ कितना परसेंट बढ़ेगा भैया, लाभ बढ़ेगा आपका पांच परसेंटेज। बताइए किसी भी दोस्त को, किसी भी भैया को कोई तकलीफ है, कहीं से कोई दिक्कत है इस सवाल को सॉल्व करने में? नहीं है तो भाई फटाफट बताइएगा, हम बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने वाला है, तो सभी लोग फटाफट आंसर करेंगे। चलिए पांच परसेंट, बिल्कुल बिल्कुल भैया पांच परसेंटेज एकदम सही जवाब है आपका, पांच परसेंटेज एकदम सही जवाब है। चलिए बढ़ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल की तरफ। अगला सवाल बढ़े, आ रहा है समझ में? चलिए बढ़ जाते हैं सवाल नंबर तीन की तरफ। देखिए सवाल नंबर तीन आपसे क्या कह रहा है। देखिए सवाल नंबर तीन ये है, देखो भैया सवाल सुनते रहिए, आंसर करते रहिए, तभी मजा आएगा। एक ही बच-, बच्ची, एक ही बालिका आंसर कर रही है, बाकी लोग भी आंसर करते रहिए और नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल का इंतजार करिए। देखिए एक दुकानदार साठ रुपए में सौ संतरे खरीदता है, वह पंद्रह परसेंट परिवहन पर व्यय करता है, बीस परसेंटेज का लाभ कमाने के लिए सौ संतरों का विक्रय मूल्य क्या होगा? चलिए ये बताओ भाई, उसने यहां पर सौ संतरे खरीदे हैं और देखो सौ संतरे खरीदे हैं और सौ संतरे ही बेचे हैं, तो आपको संतरों की संख्या से नहीं आ रही कि क्या नहीं आ रहा? जी सर आ रहा, आ रहा, बिल्कुल आ रहा है। चलिए बहुत अच्छी बात है। देखिए सौ संतरे खरीदे थे, सौ संतरे बेचे हैं, इसका मतलब आपका संतरों की संख्या से कोई मतलब ही नहीं है। देखो सीपी आपका कितना है, सीपी है साठ रुपए, ठीक है भैया। देखो उसने पंद्रह परसेंट परिवहन पर व्यय कर दिया, तो ये बताइए पंद्रह परसेंट कितना होता है? पंद्रह परसेंट बताओ भैया कितना होता है? पंद्रह परसेंट होता है तीन बटे बीस। देखिए बीस पर बीस पर तीन और व्यय कर दिया, कितने का हो गया भैया? बीस तिया साठ, तेईस तिया उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। वास्तव में आपका सिक्सटी नाइन हो गया सीपी, ठीक है, सीपी हो गया सिक्सटी नाइन। अब बताओ वह बीस परसेंटेज का लाभ कमाने के लिए उनसठ का संतरा है, बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए कितने में बेचेगा? एक सौ बीस में बेचेगा। जीरो से जीरो खत्म, देखो ये कितना आ जाएगा पॉइंट सिक्स, मतलब सिक्स पॉइंट नाइन गुणे बारह, बारह नौया, देखो भैया बारह नौया एक सौ आठ हासिल दस, ठीक है भैया, बारह नौया एक सौ आठ हासिल दस, बारह छंग बहत्तर, बहत्तर दस बयासी, ठीक है भैया बयासी, एट्टी टू पॉइंट एट, बयासी दशमलव आठ आपका एकदम सही जवाब होगा। बयासी दशमलव आठ, बयासी दशमलव आठ आपका एकदम सही वाला जवाब होगा। बताइए किसी को दिक्कत है? देखो भैया उसने साठ रुपए में खरीदा, पंद्रह परसेंट और व्यय किया साठ रुपए का, तो वास्तव में उसका लागत मूल्य कितने का है? लागत मूल्य है सिक्सटी नाइन का भैया। अब वह उनसठ रुपए पर, उनसठ रुपए पर कितने रुपए का लाभ लेना चाहता है? उनसठ रुपए पर वह बीस परसेंटेज का लाभ लेना चाहता है, तो एक सौ बीस में बेचेगा। बस बिल्कुल यही आपका सही जवाब होना चाहिए। चलिए चलिए बढ़ते हैं हम धीरे धीरे अगले सवाल पर और देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या होने वाला है। अब आपकी RPF की और कांस्टेबल की वैकेंसी आ गई, तो सब लोग एकदम अच्छे तरीके से क्लास से जुड़े रहे और क्वेश्चन का आंसर देते रहें। चलिए हम बढ़ जाते हैं दोस्त अगले सवाल की तरफ। बिल्कुल अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या रहने वाला है। देखिए हमारा अगला सवाल क्या रहने वाला है। देखिए अगला सवाल आपका ये है, वो कह रहा है कि महेश एक बस पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बाईस हजार सौ रुपए में खरीदता है। ये बताओ सभी लोग बताइए, राम राम भाई, ठीक है भैया, अगर पंद्रह परसेंटेज की हानि पर खरीदेगा, देखो लागत मूल्य सौ परसेंट होता है, अगर पंद्रह परसेंटेज की हानि पर खरीदेगा तो क्या पचासी परसेंटेज में खरीदेगा? पंद्रह परसेंटेज की हानि पर खरीदेगा तो पचासी परसेंट में, सॉरी पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बेचेगा तो पचासी परसेंट में बेचेगा, और बेच कितने में रहा है? बाईस हजार एक सौ रुपए में। बोला है पंद्रह परसेंटेज का लाभ प्राप्त करने के लिए, पंद्रह परसेंटेज का लाभ प्राप्त करने के लिए कितने में बेचेगा? एक सौ पंद्रह में। बस इसी को सॉल्व करना और आपका आंसर सत्रह पचे पचासी, सत्रह एकम सत्रह, तीन बचेगा, सत्रह तिया इक्यावन, तेरह सौ रुपए। अगर तेईस को पांच से कर, भाग करेंगे तो पांच दूना दस, पांच तिया पंद्रह, आपका एसपी विक्रय मूल्य आ जाएगा तेरह सौ गुणे तेईस, डबल जीरो तो रहेगा, तेईस तिया उनहत्तर हासिल छह, तेईस दूना छब्बीस, छब्बीस देखो तेईस तेईस तेरह तिया उनतालीस हासिल तीन, और तेईस दूना छब्बीस तीन उनतीस, उनतीस हजार नौ सौ रुपए, उनतीस हजार नौ सौ रुपए। ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम सही जवाब है। ठीक है भैया, बस्ती सिंघानिया जी क्या नाम है? अच्छा बंती सिंघानिया क्या नाम है? चलिए राम राम भाई, चलिए भैया खुश रहिए, बहुत सारा आशीर्वाद आपको। बताइए ये वाला देखो आंसर करिए, आंसर करते रहिए। उनतीस हजार नौ सौ रुपए आपका एकदम सही जवाब है, उनतीस हजार नौ सौ रुपए। बताइए भैया किसी भी बच्चे को दिक्कत है तो यस नो या बोलिएगा। उसके बाद हम लोग बढ़ जाते हैं दोस्त अगले सवाल की तरफ। चलिए बताइए किसी भी भैया को बिल्कुल डी राज शुक्ला का जवाब हो गया। देखो भैया ऐसे ही चौथे का सी नहीं कनिष्का, आपने कहीं ना कहीं गलती की है, आपका क्या होगा? उनतीस हजार नौ सौ रुपए होगा। कहीं ना कहीं आपने गलती की है, उसको सुधारिए और देखिए मैंने कैसे सॉल्व कराया है। चलो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट सवाल की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल आपका क्या होने वाला है। सवाल पढ़िए बच्चा, सवाल पढ़िए और आंसर करने की कोशिश करिए, सवाल पढ़िए और आंसर करने की कोशिश करिए। आज हम लोग थोड़ा स्पीड से करते रहेंगे, ठीक है भैया, कोई बात नहीं, गलत टाइप हो गया, डोंट वरी, ठीक है। देखो बोला है किसी वस्तु को आठ परसेंट और अट्ठारह परसेंटेज के लाभ पर बेचने पर दोनों विक्रय मूल्य के बीच तीन रुपए का अंतर है। देखो ऐसा सवाल रेलवे में खूब आता है, बहुत सारा ऐसा सवाल पूछा गया है। तो विक्रय मूल्यों के बीच अंतर, ये बताओ उसने किसके अनुपात पूछा है? उसने पूछा है विक्रय मूल्य का अनुपात बताइए, उसने पूछा है विक्रय मूल्य का अनुपात बताइए। तो इस तीन रुपए के अंतर से तो कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि उसने अगर सुनो जब भी अनुपात पूछे तो आपका उस रुपए पैसे से कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए। ये बताइए, अगर वह आठ परसेंट के लाभ पर बेचेगा तो पहला विक्रय मूल्य कितना होगा? 108 परसेंटेज। और वह अगर SP2 अगर 18 परसेंटेज के लाभ पर बेचेगा तो देखो 100 परसेंट होता है आपका लागत मूल्य, 118 परसेंट होगा कि नहीं होगा? चलिए भाई, अगर हम दो से काट देंगे तो आ जाएगा चौवन, अगर दो से काट देंगे तो दो पंचे दस, दो नवा अट्ठारह। अब कटेगा नहीं, आपके विक्रय मूल्य का अनुपात हो जाएगा क्या? चौवन से उनसठ, चौवन से उनसठ। ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है। बताओ इस वाले सवाल में बिल्कुल भी कोई दिक्कत है किसी भैया को? किसी भी भैया को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और भाई एक काम करना है आपको कि सभी दोस्तों को बता दीजिए एक बार कि आपकी रेलवे की क्लास चल रही है जो कि आपके आने वाले RPF कांस्टेबल के एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी है। चलिए चलो भाई बताइए, आंसर करिए। चलिए हम बढ़ जाते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर सवाल नंबर छह आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्त, सवाल नंबर छह ये रहा। फटाफट पढ़िए और बताइए किसका आंसर क्या होगा। सवाल नंबर छह देखिए, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, ये भी रेलवे का सवाल है, बस डेट नहीं लिखी बस, ठीक है। देखो, एक दुकानदार फल खरीदने और बेचने में कम तौल का उपयोग करके 25 परसेंटेज का धोखा करता है। 25 परसेंटेज का बिल्कुल एसपी 108 और 118। कनिष्का ने जवाब दिया, बहुत ही शानदार भैया। देखिए, उसने खरीदने और बेचने में कितने परसेंटेज की बेईमानी की? खरीदने में भी 25 परसेंटेज की बेईमानी की और बेचने में भी 25 परसेंटेज की बेईमानी की, ठीक है। खरीदा भी 25 परसेंट बेईमानी से और बेचा भी 25 परसेंटेज की बेईमानी से, तो टोटल प्रॉफिट आप परिवर्तन परसेंटेज वाला फार्मूला लगा दीजिए, टोटल प्रॉफिट परसेंटेज वाला फार्मूला लगा दीजिए, मतलब 25 प्लस 25 प्लस 25 गुणे 25 बटे 100, टोटल परसेंटेज यही हो जाएगा, क्योंकि वो दो बार बेईमानी कर रहा, चौवन नहीं, 25 25 50, ठीक है भैया, प्रॉफिट ले रहा है ना, प्लस ये हो जाएगा 625 ना, 25 गुणे 25 625 और 100 से भाग कर देंगे 6.25, तो कुल मिला के उसका लाभ हो जाएगा दोस्तों छप्पन दशमलव दो पांच परसेंटेज का लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी एकदम सही, चौवन दशमलव पांच नौ नहीं होगा, छप्पन दशमलव पांच, छप्पन दशमलव दो पांच परसेंटेज आपका एकदम सही जवाब है। देख, अच्छा पिछले वाले का जवाब दे रही हैं आप चौवन रेशियो, आ रहा है एक मिनट में, अच्छा एक मिनट में आ रहा है, बताइए। चलिए कोई बात नहीं, आंसर करते रहिए और सभी लोग बताते रहेंगे कि लगातार बताते रहेंगे कि आप इसका आंसर क्या करेंगे। छप्पन दशमलव दो पांच एकदम सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ सकते हैं, सभी लोग तैयार हैं दोस्त? चलिए हम बढ़ जाते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर छह के बाद सवाल नंबर सात, सवाल नंबर सात आ सकते हैं, कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए सवाल नंबर सात आपसे क्या बोला है दोस्त, देखिए बोला है एक बस पंद्रह परसेंटेज की हानि पर अठारह सौ, ठीक है, सत्तर रुपए में बेचा जाता है एक बस। अच्छा बस इतनी सस्ती है, खिलौने वाली बस होगी, खिलौने वाली बस होगी भाई। रितुल एक बस को पंद्रह परसेंट की हानि पर अठारह सौ सत्तर रुपए में बेचता है। देखो रेलवे वाले भी मजा लेते हैं आपसे। पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बेचेगा तो कितने में बेचेगा ये बताइए। सीपी आपका लागत मूल्य कितना होता है? लागत मूल्य होता है हंड्रेड परसेंट। अगर पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बेचेगा तो क्या पचासी परसेंटेज में बेचेगा? पंद्रह परसेंटेज की हानि पर पचासी परसेंट में बेच रहा है तो कितने में बिक रहा है? अठारह सौ सत्तर रुपए में। बोला है पंद्रह परसेंटेज का लाभ लेने के लिए, पंद्रह परसेंटेज का लाभ लेने के लिए आपको एक सौ पंद्रह में बेचना पड़ेगा। ठीक है भैया, यही आपका एसपी हो जाएगा। बताओ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? एग्जाम में ऐसे ही करना है। सत्रह से काटेंगे, सत्रह पचे पचासी, सत्रह एक कम सत्रह, एक बचा सत्रह एक कम सत्रह, भाई पांच से काट देंगे तेईस, पांच से काट देंगे तेईस, आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा एक सौ दस गुणे तेईस। ठीक है भैया, जीरो ग्यारह तिया तैंतीस, तीन बचेगा, ग्यारह दूना बाईस, बाईस तीन पच्चीस, पच्चीस सौ तीस रुपए। ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम सही जवाब है, पच्चीस सौ तीस रुपए। ठीक है भैया, पच्चीस सौ तीस रुपए आपका एकदम सही वाला जवाब है। चलिए अगर आप कर पा रहे हैं तो दोस्त हम लोग बढ़ जाते हैं अगले सवाल पर। अमरेंद्र राणा जी बोला है नो, क्या बोला भैया? अच्छा आपको कोई दिक्कत नहीं, अगर कोई दिक्कत है तो यस बोलिए, नहीं तो हम लोग बच्चा इस वाले सवाल का जवाब क्या हो जाएगा। देखो क्या डिटेल में बताने की जरूरत है दोस्त, अगर पंद्रह परसेंटेज की हानि पर बेचेगा तो बताओ पचासी परसेंटेज में बेचेगा कि नहीं बेचेगा? पचासी परसेंटेज में बेच रहा है तो अठारह सौ सत्तर रुपए में बिक रहा है। अगर वह पंद्रह परसेंटेज का लाभ लेना चाहेगा तो एक सौ पंद्रह में बेचेगा। ऑप्शन नंबर डी तेईस पच्चीस सौ तीस रुपए आपका एकदम सही जवाब है। चलिए बढ़ सकते हैं अगले सवाल पर। चलिए बढ़ जाते हैं सवाल नंबर सात के बाद दो सवाल नंबर आठ। देखो अब ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, आपका NTPC प्री में आया हुआ है। ये वाला सवाल सब बालक कर सकता है, ये वाला सवाल सभी दोस्त कर सकते हैं। मैं आपको समय दे रहा हूं, सभी लोग इस वाला सवाल करेंगे, सभी लोग ये वाला सवाल ट्राई करेंगे। मैं आपके लिए समय दे रहा हूं, ट्राई करके बताइए, करिए भैया, क्योंकि आसान सा सवाल है।
देखो कह कह रहा है आपसे, ये कह रहा है कि प्रतिशत लाभ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा लेन देन सबसे उत्तम है। अच्छा मजा आ गया, thank you भाई। कौन सा लेन देन सबसे उत्तम है ये बताओ। सबसे ज्यादा प्रॉफिट जिसमें हो रहा होगा वही सबसे अच्छा लेन देन है। तो देखो करेंगे कैसे, ये बताइए। यहां क्रय मूल्य 60 है, लाभ हो रहा है 29 का, तो पहले वाले में 29 का लाभ हो रहा है 60 पर, तो प्रॉफिट कितने का हो रहा होगा, 100 का। 20 तिया 60, 20 पंचे 100। देखो 29 पंचे 9 पचे 45, हासिल 4, 9 दूना 18, 4 22। भैया 22 बटा 3 कितनी बार जाएगा, देखो बीस तिया साठ, बीस पंचे सौ, नौ पचे पैंतालीस, चार पांच दूनी दस, चार चौदह। ठीक है भैया, कितना आ जाएगा ये 14 आएगा ना, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस बटा तीन कितना आ जाएगा, तीन चौके बारह, तीन चौके बारह दो, तीन अट्ठे चौबीस दशमलव तीन तीन। पहले वाले में क्या आ जाएगा, अड़तालीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज का प्रॉफिट। देखिए दूसरी वाले में देखो 17 का लाभ हो रहा है कितने पर, 40 पर, तो 100 पे कितने का होगा, 20 दूना 40, 20 पंचे सौ। देखिए सत्रह पचे पचासी बटे दो, पचासी बटे दो मतलब बयालीस दूना चौरासी, साढ़े बयालीस का लाभ होगा। दूसरे वाले में साढ़े बयालीस का लाभ होगा। अगर हम तीसरे वाले में देखें, देखिए पचास रुपए पर कितने का लाभ हो रहा है, इक्कीस रुपए का, तो सौ पे कितने का होगा, सीधा सीधा दो बार मतलब बयालीस परसेंटेज का प्रॉफिट। दूसरे दूसरे वाले में बयालीस परसेंटेज का प्रॉफिट। अब देखो तीसरे वाले में तीस पर कितने का लाभ, तीस पर चौदह का लाभ, तो सौ पे कितने का, जीरो से जीरो खत्म, एक सौ चालीस बटे तीन, तीन चौके बारह, दो बचेगा। देखिए तीन चौके बारह, दो बचेगा, हो जाएगा बीस, तीन छंग अट्ठारह। ये बताओ, बताइए सबसे अच्छा प्रॉफिट किसमें हो रहा है, सबसे अच्छा प्रॉफिट आपका हो रहा है अड़तालीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज। बताइए अड़तालीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज मतलब ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है। बताइए भैया ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है। लाभ की दशा में सबसे ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है आपका ऑप्शन नंबर ए में। तो भैया तेजी से आप इस तरह का सवाल कर सकते हैं। बिल्कुल भैया आपका जवाब क्या हो जाएगा, अड़तालीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज एकदम सही जवाब है। चलिए चलो दोस्त हम लोग बढ़ जाते हैं अगले सवाल पर और देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या होने वाला है। बताइए, चलिए देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या होने वाला है। बताइए, चलिए हो जाए भैया ए, बिल्कुल भाई कनिष्का ने बोला है ए, बिल्कुल भैया कनिष्का ने। चलिए भैया कनिष्का जी करिएगा इस सवाल को, इस वाले सवाल को करिएगा। देखो ये कितना बढ़िया कितना अच्छा सा सवाल है। देखिए भैया देखो अब इस सवाल को पढ़ेंगे। देखो बोला है एक दुकानदार ने 20% नुकसान पर छह रेडियो बेच दिया। उस लाभ को ज्ञात कीजिए जिस पर उसे टीवी बेचना चाहिए ताकि उसे जीरो का नुकसान हो। ठीक है, टीवी का लागत मूल्य प्रत्येक रेडियो के लागत मूल्य का तीन गुना है। चलिए अब देखते हैं कैसे करते हैं। दुकानदार ने 20 परसेंट लाभ पर देखिए रेडियो, अगर हम रेडियो की बात करें, अगर हम रेडियो की बात करें तो बताओ रेडियो का लागत मूल्य क्या होगा? ला, रेडियो का ला, एक रेडियो का लागत मूल्य 100 परसेंट। अब बताइए, हाँ बिल्कुल एक रेडियो का लागत मूल्य 100 परसेंट। अब बताइए, ऐसे ही बताओ तो बताइए रेडियो पर 20 परसेंट का नुकसान, ये बताओ अगर वह 20 परसेंटेज का नुकसान लेगा तो कितने में बेचेगा? 80 परसेंट में बेचेगा। 20 परसेंटेज का नुकसान होगा तो 80 परसेंट में बेचेगा एक रेडियो। एक रेडियो कितने में बेचेगा? 80 रुपए में। तो ये बताइए छह रेडियो कितने का होगा? छह रेडियो होगा 600 रुपए का, और कितने में बेच रहा होगा? छह अठे अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपए में बेच रहा होगा कि नहीं? बताइए 480 में बेच रहा होगा कि नहीं? यहां तक ठीक है। अब बात करते हैं अगली चीज क्या है, टीवी। ये बताइए अगली है टीवी। इसने बोला क्या है? इसने बोला है कि टीवी का लागत मूल्य प्रत्येक रेडियो के लागत मूल्य का तीन गुना है। टीवी, हाँ बिल्कुल, टीवी का लागत मूल्य प्रत्येक रेडियो के लागत मूल्य का तीन गुना है। तो बताइए रेडियो का लागत मूल्य सौ रुपए, तो टीवी का लागत मूल्य कितना हो जाएगा? तीन सौ रुपए हो जाएगा कि नहीं? तीन सौ रुपए हो जाएगा कि नहीं? अब बताइए उसने बोला है कि टीवी को कितने रुपए, कितने परसेंटेज के लाभ पर बेचना चाहिए ताकि जीरो रुपए का नुकसान हो। ये बताइए यहां कितने का नुकसान हुआ है? यहां नुकसान हुआ है, यहां नुकसान कितने का हुआ है? 120 रुपए का नुकसान हुआ है ना। तो ये बताइए तीन सौ रुपए पर ना उसे कोई लाभ चाहिए ना हानि चाहिए। यहां से उसे 120 रुपए का नुकसान हुआ है ना, तो यही 120 रुपए लाभ चाहिए क्योंकि 120 रुपए का नुकसान हुआ है। अगर 120 रुपए अगर वो कवर कर ले तो उसका कोई नुकसान नहीं होगा भैया, ना कोई हानि होगी। बताइए 120 रुपए 300 रुपए का कितना परसेंटेज है? आप कहोगे भैया 40 परसेंटेज है। ऑप्शन नंबर बी एकदम सही जवाब है। ठीक है अवनीश ठीक है भैया, 40 परसेंटेज एकदम सही जवाब है। कनिष्का पटेल का जवाब आ गया 40 परसेंटेज, बिल्कुल सही बात है, 40 परसेंटेज एकदम सही जवाब होगा, 40 परसेंटेज एकदम सही जवाब होगा। बताइए, क्योंकि यहां से 120 का नुकसान हुआ है, उसी नुकसान की भरपाई करनी है, बाकी 300 रुपए पर ना उसको लाभ चाहिए ना हानि चाहिए। चलिए बिल्कुल साठ नहीं, साठ नहीं होगा, चालीस परसेंट होगा, चालीस परसेंट होगा आपका आंसर। आगे बढ़ सकते हैं, सवाल नंबर दस की बात करें भैया। चलिए सवाल नंबर दस की बात करते हैं, देखते हैं हमारा सवाल नंबर दस आपसे क्या कह रहा है। देखो भैया सवाल नंबर दस आपसे क्या कह रहा है, पढ़ेंगे और जवाब देंगे। बोला है एक तौलिया को बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचा जाता है, यदि उसके मूल्य में पच्चीस रुपए की वृद्धि की जाए तो बत्तीस परसेंटेज का लाभ होता है। तौलिया का क्रय मूल्य, ये बताइए क्रय मूल्य जिसे हम लोग सीपी बोलते हैं, हंड्रेड परसेंट होता है, हमेशा सौ परसेंट होता है। अब उसने पहली लाइन ये बोली है, डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन देखिए पहली लाइन क्या बोली है, बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचा जाता है। ये बताओ बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचा जाएगा तो एसपी वन क्या एक सौ बारह परसेंटेज में बेचेगा? अगर बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचेगा तो एक सौ बारह परसेंट में बेचेगा। अगर बत्तीस परसेंटेज, देखो अगर पच्चीस रुपए में बेचता है, पच्चीस रुपए अधिक में बेचता है तो बत्तीस परसेंटेज का लाभ होता है, इसका मतलब एक सौ बत्तीस। ये बताओ भैया कि यहां से यहां तक कितना परसेंटेज में ज्यादा में बेच रहा है? आप कह सकते हो कि बीस परसेंटेज में बेच सकता है, तो आप ये कह सकते हैं कि बीस परसेंटेज कितना अधिक के बराबर है, बीस परसेंट पच्चीस के बराबर है, ठीक है। तो बताइए लागत मूल्य कितना होता है? लागत मूल्य होता है सौ, बीस पंचे सौ और पांच पच्चे पच्चीस, सीधा क्या बोल सकते हैं एक सौ पच्चीस रुपए। ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम सही जवाब है, ठीक है भैया, एक सौ पच्चीस रुपए ऑप्शन नंबर डी। देखो इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इतना मान लीजिए समझाने के लिए लिखना पड़ता है, डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं कि बताइए बारह परसेंट लाभ और पच्चीस बत्तीस परसेंटेज के लाभ में कितने परसेंट का अंतर होगा? बारह परसेंट लाभ और बत्तीस परसेंटेज के लाभ में बीस परसेंट ज्यादा होगा, और यहां रुपए में कितना ज्यादा है, पच्चीस रुपए ज्यादा है। पूछा है लागत मूल्य बताइए, लागत मूल्य कितना होता है, सौ रुपए, सौ परसेंट होता है। सीधा यहां से कर सकते हैं बीस पंचे सौ, पांच पच्चे पच्चीस, एक सौ पच्चीस रुपए, एक सौ पच्चीस रुपए डायरेक्ट कर सकते हैं, एक सौ पच्चीस रुपए। ये आपका सेकंड मेथड हो गया, ठीक है भैया, ये आपका सेकंड मेथड हो गया। आप इस तरीके से भी कर सकते हैं बच्चा, आंसर भी देते रहिए, आंसर भी देते रहिए, तभी आपको मजा आएगा। चलिए सवाल नंबर दस का आपका जवाब क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस रुपए। चलिए आगे बढ़ सकते हैं दोस्त, आगे बढ़ सकते हैं। हम लोग बात करते हैं अगले सवाल पर और देखते हैं हमारा अगला सवाल, सवाल नंबर दस के बाद सवाल नंबर ग्यारह क्या होगा। सवाल नंबर ग्यारह आपका क्या होने वाला है, सवाल नंबर ग्यारह देखिए सवाल नंबर ग्यारह क्या कह रहा है आपसे।
नब्बे मेज का क्रय मूल्य साठ रुपए के बिक साठ, देखो ये तो आसान सा सवाल होता है ना। देखिए नब्बे मेज का मतलब होता है गुणा, क्रय मूल्य मतलब सीपी। देखो भैया बच्चा देखो, नब्बे मेज का सीपी किसके बराबर है, साठ मेज के विक्रय मूल्य के, मतलब साठ मेज के एसपी के बराबर है। साठ मेज का सीपी नब्बे मेज के एसपी के बराबर है। देखो सीपी बटे एसपी किसके बराबर हो जाएगा, अच्छा यहां पर क्या है आपका, यहां पर है नब्बे, हो जाएगा साठ बटे नब्बे। देखो तीस से काटेंगे, तीस दूना साठ, तीस तिया नब्बे, तीस दूना साठ, तीस तिया नब्बे होगा कि नहीं होगा। इसका मतलब दो का सामान कितने में बिक रहा है, देखो सीपी है दो यूनिट, एसपी है तीन यूनिट, मतलब दो का सामान तीन में बिक रहा है। तो आपको बताना है प्रॉफिट परसेंटेज, तो एक का लाभ होगा कितने पर, दो पर, तो सौ पे कितने का होगा, क्योंकि परसेंटेज में चाहिए तो सीधा सीधा क्या बोल सकते हैं, सीधा सीधा बोल सकते हैं पचास परसेंटेज का लाभ होगा। ठीक है भैया, सीधा सीधा बोल सकते हैं कि पचास परसेंटेज का लाभ होगा। देखो पुष्पेश गुप्ता का आया गया पचास परसेंट, बिल्कुल पुष्पेश बहुत अच्छा भैया। अच्छा पुष्पेंद्र जी का आया, पुष्पेंद्र जी का आया है पचास परसेंट, और किसी भी भैया का अभी तक जवाब नहीं आया है। आपका जवाब क्या हो जाएगा, पचास परसेंटेज। चलें आगे बढ़ जाएं भैया, आगे बढ़ जाते हैं सवाल नंबर दस के बाद भैया सवाल नंबर हम लोग बात करते हैं ग्यारह की। ये तो थोड़ा सा अलग टाइप का सवाल है, इसमें कैलकुलेशन ज्यादा होती है, बस थोड़ा सा अलग टाइप का सवाल है। देखिए सभी लोग ये वाला सवाल तो सब कर लेते हैं, बहुत ही आसान सा सवाल है। देखिए सात बल्ला, यदि एक व्यक्ति सात बल्ला और छह गेंद अड़तीस सौ रुपए में खरीदता है और फिर तीन बल्ला और पांच गेंद सत्रह सौ पचास रुपए में खरीदता है, बल्ले और गेंद का अलग अलग मूल्य बताना है। ये वाला तो कर लेंगे ना, नहीं कर लेंगे तो मेरे साथ साथ करिए। देखो भैया बल्ले को मान लेते हैं सात, बल्ले को मान लेते हैं यक्स और गेंद को मान लेते हैं वाई, ठीक है, क्योंकि अगर अल्फाबेट में लिखेंगे तो दोनों बी से शुरू होते हैं, B for bat, B for ball, ठीक है भैया। और छह गेंद का मूल्य कितना है, अड़तीस सौ रुपए है। अब आगे बोला है तीन गेंद और पांच बैट का मूल्य किसके बराबर है, पांच गेंद का मूल्य बराबर है सत्रह सौ पचास रुपए के, सत्रह सौ पचास रुपए के बराबर है। देखिए अब हम करते क्या हैं, ऐसे सवाल हम बताए क्या करते हैं, बराबर करते हैं ना, ऊपर पांच से गुणा नीचे छह से गुणा, तो ऊपर पांच से गुणा करना है, नीचे आपका छह से गुणा करना है, ऊपर पांच से गुणा नीचे छह से गुणा। चलिए अब देखो क्या कर सकते हैं। देखो भैया, अगर पांच से गुणा करेंगे तो पांच सत्ते पैंतीस यक्स, छह पंचे तीस वाई बराबर जीरो जीरो आठ पंचे चालीस चार पांच तिया पंद्रह चार उन्नीस हजार। और छह से गुणा करेंगे, बस देखते रहना, बस छह से गुणा करेंगे छह तिया अठारह यक्स और छह पंचे, अच्छा छह तिया अठारह बराबर, अच्छा छह पंचे तीस वाई बराबर उसके बराबर जीरो छह पंचे तीस तीन सात तीन सात छंग बयालीस तीन पैंतालीस चार और छह कम छह चार दस। भैया देखिए, देखो बच्चा यहीं से आप कैंसिल करोगे घटाओगे तो ये खत्म। पंद्रह, देखो पैंतीस में से अट्ठारह गया कितना हो जाएगा सत्रह यक्स बराबर ये आ जाएगा कितना जीरो जीरो पांच पचासी, तो सत्रह पचे पचासी। देखो बल्ले का मूल्य कितना आ गया पांच सौ आ गया कि नहीं आ गया, बल्ले का मूल्य आ गया पांच सौ। तो मतलब ये तीन ऑप्शन खत्म, ये तीन ऑप्शन खत्म। आप यहीं से सीधा कर सकते हैं कि सीधा कितना आ जाएगा पांच सौ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए, बताइए भैया ए आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम सही जवाब है, एकदम सही जवाब है, क्योंकि बाकी किसी में 500 है ही नहीं। और अगर आप निकालना भी चाहते हैं तो यहां 500 रखोगे, सात पच्चे, देखिए अगर आप निकालना भी चाहते हो तो यहां एक्स का मान रखोगे सात पच्चे पैंतीस सौ, इधर आ जाएगा तो अड़तीस सौ में से पैंतीस सौ जाएगा तीन सौ, और तीन सौ को छह से भाग कर दोगे कितना आ जाएगा पचास रुपए आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या सही हो जाएगा, आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल पांच सौ रुपए कनिष्का पटेल ने दिया है। बाकी लोग भी दोस्त, बाकी लोग भी आंसर करते रहिएगा, जिससे मजा आता है कि आप सीख पा रहे हैं। अगले सवाल पर बढ़ सकते हैं भैया। चलिए सवाल नंबर बारह के बाद हम लोग बढ़ जाते हैं सवाल नंबर तेरह की तरफ। देखते हैं सवाल नंबर तेरह आपसे क्या कह रहा है, थर्टीन नंबर आपसे क्या कह रहा है, इसका आंसर देखिए। मैंने कहा था ना कि ऐसा सवाल रेलवे के एग्जाम में, RPF में, कांस्टेबल में, ALP में, टेक्नीशियन में, दोस्त सभी में ऐसा सवाल आता है। देखिए बोला है एक वस्तु को चार परसेंट और बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचने पर, देखो S P one S P two, S P one S P two, चार परसेंटेज का लाभ क्या हो जाएगा एक सौ चार, बारह परसेंटेज का लाभ हो जाएगा एक सौ बारह, चार परसेंटेज का लाभ एक सौ चार, बारह परसेंटेज का लाभ एक सौ बारह। देखिए अगर दो से काटेंगे तो कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा बावन, दो से काटेंगे कितना आ जाएगा छप्पन। ठीक है भैया, चलिए अभी दो से काट देंगे तेरह चौके बावन, दो से काट लेंगे चौदह चौके छप्पन, तो अनुपात क्या आ जाएगा तेरह अनुपाते चौदह आ जाएगा, तेरह अनुपाते चौदह। आपका एकदम सही जवाब है दोस्त, थर्टीन रेशियो फिफ्टीन आपका एकदम सही जवाब है। दोनों एसपी का जवाब हो जाएगा तेरह तेरह अनुपाते चौदह। आगे बढ़ सकते हैं भैया, नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं दोस्त। चलिए नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं और आप सभी लोग तैयार रहेंगे नेक्स्ट सवाल सॉल्व करने के लिए। तेरह अनुपाते चौदह ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है। चलिए भैया, चलिए हम बात करते हैं अगले सवाल की तरफ और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। तैयार हैं अगले सवाल के लिए भैया? आंसर भी करते रहेंगे दोस्त, आंसर भी करते रहेंगे। चलिए सवाल नंबर तेरह के बाद दोस्त हम अब देखो ये वाला सवाल तो मुझे लगता है बीस सेकंड में होगा, ये वाला सवाल तो मैक्सिमम बीस सेकंड में होगा। देखो कह क्या रहा है कि एक वस्तु चार परसेंट और चौदह परसेंटेज के लाभ पर एसपी वन एसपी टू, क्या ये सवाल कर चुके हैं? नहीं करे हैं। चार परसेंट मतलब एक सौ चार, ठीक है भैया। उसके बाद चौदह परसेंट मतलब एक सौ चौदह, दो से काटेंगे आ जाएगा सत्तावन, दो से काटेंगे बावन, अब आगे कटेगा नहीं तो आपका जवाब क्या हो जाएगा बावन से सत्तावन, ऑप्शन नंबर ए, बावन से सत्तावन, तेरह का ए बिल्कुल सही है भैया, तेरह का ए आपका एकदम सही जवाब है। चौदह का भी ए होगा। तो इस वाले सवाल में तो समय खराब करना ही नहीं है क्योंकि इस तरह के सवाल हम लोगों ने कर लिए हैं। चलिए आगे बढ़ सकते हैं, चलिए आगे बढ़ जाते हैं, बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर चौदह के बाद भैया सवाल नंबर पंद्रह, सवाल नंबर चौदह के बाद सवाल नंबर पंद्रह पढ़िए और बताइए। सवाल नंबर चौदह पढ़िए और बताइए। पंद्रह नंबर देखिए, बोला है पांच अंडों का क्रय मूल्य, पांच अंडों का मतलब गुणा, पांच अंडों का सीपी बराबर है चार अंडों के एसपी के, पांच अंडों का सीपी बराबर है चार अंडों के एसपी के। देखो सीपी एसपी आएगा इधर, इधर बटे में तो हो जाएगा एसपी, एसपी मतलब सेलिंग प्राइस, देखो चार इधर जाएगा बटे में पांच हो जाएगा चार बटे पांच। अब आप ये कह सकते हैं कि चार का सामान कितने में बिक रहा है, चार का सामान बिक रहा है पांच में। देखो प्रॉफिट कितने का हो रहा होगा, प्रॉफिट, प्रॉफिट हो रहा होगा एक का कितने पर, लागत मूल्य पर निकालते हैं ना, तो चार पर, तो सौ पे कितने का होगा, पच्चीस चौके सौ, ट्वेंटी फाइव परसेंटेज प्रॉफिट होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, ट्वेंटी फाइव परसेंट सही होगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है। चलो भैया, चलिए भैया हम लोग बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ और देखते हैं हमारा अगला सवाल, सवाल नंबर सोलह आपसे क्या कह रहा है। सिक्सटीन नंबर की ओर बढ़ जाएं।
तैयार हैं बहुत दोस्त? चलिए बढ़ जाते हैं सवाल नंबर 16 की बात करते हैं। देखिए अब ये बड़ा ही अच्छा सवाल है, ये बड़ा ही अच्छा सवाल है। देखो इसको कैसे करेंगे भैया, देखो बिल्कुल 15 का ए, ए एकदम सही जवाब है। देखो इस तरीके के सवाल को 5 सेकंड का तरीका मैं बता रहा हूं। देखो बोला है एक व्यक्ति 60 कुर्सियां बेचता है तो उसे 10 कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त होता है। लेन देन में लाभ का प्रतिशत, देखो 60 कुर्सियां बेचने पर 10 कुर्सियों का विक्रय मूल्य का फायदा होता है। 60 कुर्सियां बेचने पर 10 कुर्सियों के विक्रय मूल्य का फायदा होता है। देखो ऐसे सवालों में मान लेता हूं एक रुपए की एक कुर्सी, मैं मान लेता हूं एक रुपए की एक कुर्सी, ठीक है भैया, मैं मान लेता हूं एक रुपए की एक कुर्सी, ठीक है भैया। देखो अब बताओ 60 कुर्सियां बेचेगा तो बताओ 60 कुर्सियां बेचेगा तो 60 रुपए मिलेगा कि नहीं। देखिए एक रुपए की अगर एक कुर्सी है तो 60 कुर्सी बेचेगा तो कितने का मिलेगा, 60 रुपए मिलेगा ना। तो इसका मतलब आपका सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य कितना हो गया 60। बताइए प्रॉफिट कितना मिल रहा है, प्रॉफिट मिल रहा है 10 कुर्सियों का, 10 कुर्सियों के बराबर लाभ मिल रहा है। तो ये बताइए क्या लाभ 10 रुपए मिल रहा होगा, क्या लाभ 10 रुपए मिल रहा होगा कि नहीं मिल रहा होगा? लाभ मिल रहा होगा 10 रुपए। अब बताइए सीपी क्या होगा, बताइए आपको 60 रुपए में बेचने पर, बहुत ध्यान सुने को तुरंत कर पाओगे। देखिए आपको कोई वस्तु 60 रुपए में बेचने पर अगर 10 रुपए का लाभ मिल रहा है तो क्या आपकी वह वस्तु 50 रुपए की होगी? क्या वह वस्तु 50 रुपए की होगी? अब आप जानते हैं कि लाभ हम किस पर निकालते हैं, लाभ हम निकालते हैं लागत मूल्य पर ना, लाभ निकालते हैं लागत मूल्य पर। लागत मूल्य 50 है, लाभ हो रहा है 10 रुपए का, तो 100 पे कितने का होगा भाई? 0 से 0 खत्म, 20 पंचे 100, 20% का लाभ होगा, 20% का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर डी एकदम बिल्कुल 16 का डी। किसने बोला है? अच्छा पुष्पेंद्र ने बोला है 16 का डी। बहुत शानदार बच्चा पुष्पेंद्र। बताइए, देखिए अगर इस तरीके से आप करेंगे तो आप बहुत ज्यादा समय लगेगा तो 20 सेकंड, बहुत ज्यादा समय लगेगा तो 20 सेकंड लगेगा, इतने ही समय में आप आंसर कर पाएंगे। चलो अगर इस वाले सवाल को आप कर चुके हैं तो हम लोग बढ़ सकते हैं अगले सवाल की तरफ। दो सवाल नंबर 16 के बाद आने वाला है सवाल नंबर 17। सवाल नंबर 17 की बात करते हैं, देखते हैं सवाल नंबर 17, सवाल नंबर 17 आपसे क्या कह रहा है। सवाल नंबर 17 देखते हैं। चलिए देखो, बोला है 24 गेंदों का क्रय मूल्य ये तो आसान है ना, ये वाला आसान है। देखो 24 गेंदों का क्रय मूल्य मतलब 24 गेंदों का सीपी बराबर है, सॉरी 24 पेन का, 24 पेन का सीपी बराबर है 18 पेन के एसपी के। बस देखिए एसपी को सेलिंग प्राइस को इस तरफ लाओगे तो बटे में चला जाएगा, बटे में चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा? और बराबर देखो भैया इधर 18 है, 16 जाएगा तो बटे में दो से भाग करेंगे, दो नवा अट्ठारह, दो अट्ठे सोलह। इसका मतलब नौ का सामान कितने में बिक रहा है? नौ का सामान बिक रहा है आठ में, तो प्रॉफिट की लॉस, नौ का सामान आठ में, आठ में बिक रहा है तो भैया लॉस होगा, हानि होगी, एक की हानि होगी नौ पर, तो भैया हो जाएगा एक बटे नौ। अच्छा भैया चौबीस, अच्छा गलत लिख गया, डेटा ही गलत लिख गया, यहां चौबीस है तो नीचे जाएगा अट्ठारह बटे चौबीस, छह तिया अट्ठारह, छह चौके चौबीस, तीन का सामान बिक रहा है चार में। देखिए मोहम्मद सबलू आ गए भैया, देखो प्रॉफिट सुबह की क्लास में आज नहीं आए थे तुम, देखो प्रॉफिट हो रहा है एक का तीन पर, तो मैंने पढ़ाया है परसेंटेज में एक बटा तीन होता है तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज, सत्रह का डी, सत्रह का डी तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा होगा। देखो यहां चौबीस था ना, गलती से मैंने सोलह लिख दिया था, चौबीस होगा भैया। चलिए आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट सवाल की बात कर सकते हैं, देखते हैं अगला सवाल। बिल्कुल एक बटा तीन मतलब तैंतीस दशमलव तीन तीन, या अगर सौ से गुणा करोगे आपको रटा होगा कि एक बटे, क्योंकि मैंने परसेंटेज पढ़ा दिया है, तो एक बटे तीन क्या होता है भैया, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट होता है। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल आपका क्या होगा। चलो ये वाला सवाल तो हम लोग कर चुके हैं कभी, ये आप क्या करोगे, आप होमवर्क में करोगे। इसमें मैंने ये वाला सवाल करा दिया भैया, रिपीट हो गया है, तो इसका जवाब क्या होगा। अच्छा कल क्लास नहीं लिए थे, कोई बात नहीं, कल क्लास मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब थी दोस्त, इसलिए नहीं लिया था। ये मैंने सवाल करा दिया, अभी कराया था, तो इसका जवाब हो जाएगा पांच प्रतिशत। चलते हैं देखते हैं ये वाला सवाल। चलिए ये सवाल रिपीट हो रहा है क्यों, ये वाला भी सवाल देखिए, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये बताइए 12 परसेंटेज का लाभ और 32 परसेंटेज का लाभ, 12 परसेंटेज का लाभ और 32 परसेंटेज के लाभ के बीच, 12 परसेंट लाभ 32 परसेंटेज के लाभ के बीच कितने परसेंटेज का अंतर है, 12 परसेंट अधिक है। लाभ कितना अधिक है, 32 परसेंट अधिक है, और रुपए में कितना अधिक है, 25 रुपए, तो 100 पे कितना अधिक होगा। ठीक है भैया, 20 पंचे 100, 25 पंचे 125, 125 रुपए आपका एकदम सही जवाब है, 125 रुपए।
बताइए, फटाफट कॉपी कर लीजिए, फटाफट लिख लीजिए। तो हम लोग बढ़ जाते हैं भैया अगले सवाल की तरफ, अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं। इस वाले सवाल को फटाफट सभी लोग कॉपी कर लेंगे। 18 का ए, ए होगा अच्छा 18 का ए, बिल्कुल 18 का ए, 18 का ए हम लोगों ने कर लिया है। 19 करके दिखाना है, 19 हम लोगों ने कर लिया, 125, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब सबलू आ गए हैं, अब उन्हीं के साथ सभी लोग आंसर करिए भैया। बिल्कुल राज, सबलू, पुष्पेंद्र, कनिष्का, सभी लोग आंसर करेंगे और हम बढ़ जाते हैं अपने सवाल नंबर 20। भैया देखो ये तो आसान सा सवाल है ना। देखिए इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता दे रहा हूं, एक शानदार तरीका। जब भी ऐसा सवाल आए, बोला है सुमित के वेतन में 40 परसेंटेज की कमी, उसके बाद उसमें 40 परसेंटेज की वृद्धि की जाती है, तो अंतिम हानि बताओ, अंतिम हानि बताओ। देखो अगर कभी भी हो तो यक्स परसेंटेज का लाभ हो, यक्स परसेंटेज का लाभ हो या वृद्धि हो, यक्स परसेंटेज का लाभ हो या वृद्धि हो, या एक्स परसेंटेज की हानि हो, यक्स परसेंटेज की हानि हो या कमी हो, ठीक है भैया, यक्स परसेंटेज की हानि हो या कमी हो, तो जो कुल हमेशा होती है टोटल कुल हानि होती है, ठीक है भैया, कुल हानि होती है। और हानि किसके बराबर होती है, यक्स स्क्वायर बटे सौ के बराबर, यक्स स्क्वायर बटे सौ के बराबर। तो आपका इसमें भी क्या होगी, हानि होगी, क्योंकि आपकी 40 परसेंटेज की कमी 40 परसेंटेज की वृद्धि हो रही है, तो 40 का स्क्वायर बटे सौ भैया क्या हो जाएगा, 1600 बटे सौ, मतलब 16 परसेंटेज की हानि, 16 परसेंटेज की हानि होगी। ऑप्शन नंबर ए आपका एकदम ठीक जवाब है, ऑप्शन नंबर ए एकदम सही जवाब है, 16 परसेंटेज। बिल्कुल सबलू ने बोला है 1600 बटे सौ, बिल्कुल यक्स स्क्वायर बटे सौ की हमेशा हानि होती है। तो भाई फटाफट इस वाले सवाल को करेंगे। इसके बाद हम लोग बढ़ सकते हैं सवाल नंबर 20 के बाद सवाल नंबर 21 की तरफ। हम चलिए सवाल नंबर 21 पढ़िए और आंसर करिए। सवाल नंबर 25 पढ़िए और आंसर करिए सभी लोग। सवाल नंबर 25 पढ़ेंगे और सभी दोस्त आंसर करेंगे। और भाई एक बार वीडियो को फटाफट से लाइक भी कर देंगे, सभी लोग फटाफट से लाइक कर देंगे। देखते हैं, बिल्कुल पुष्पेंद्र ने बोला है 20 का 16 परसेंट। आगे बढ़ जाते हैं, देखिए बोला है किरण 40 रुपए में एक खिलौने खरीदता है और उसे 45 रुपए में बेच देता है। देखिए कितना आसान है, सीपी कितने में खरीदता है, 40 रुपए में, बेच कितने में देता है, बेच देता है 45 रुपए में। 40 रुपए में खरीद कर 45 रुपए में बेच देता है। बहुत ही आसान सा सवाल है। बिल्कुल राकेश विश्वकर्मा जी, कितने का लाभ, पांच का लाभ, प्रॉफिट परसेंट डायरेक्ट आप कर सकते हैं प्रॉफिट परसेंटेज, पांच का लाभ हो रहा है कितने पर, चालीस पर, तो सौ पे कितने का होगा, पांच अट्ठे चालीस। ये बताओ क्या एक बटे आठ साढ़े बारह परसेंट होता है? एक बटे आठ दोस्तों आप सभी रटे होंगे, एक बटे आठ होता है साढ़े बारह परसेंट, तो साढ़े बारह परसेंट ऑप्शन नंबर, जब बफर कर रहा है नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है भैया, आपका आंसर क्या हो जाएगा, साढ़े बारह परसेंट एकदम सही वाला जवाब है। साढ़े मोहम्मद सबलू ने जवाब दिया है बच्चा, उसके बाद किसने जवाब दिया, राकेश विश्वकर्मा, विश्वकर्मा ने तुरंत का तुरंत जवाब दिया था सवाल देखते ही। ठीक है भैया, बहुत अच्छा शानदार राकेश। चलिए बढ़ सकते हैं, आप किस क्लास के हैं राकेश ये बताएंगे, आप कौन सी बैच के हैं। चलिए हम बढ़ जाते हैं सवाल नंबर इक्कीस के बाद सवाल नंबर बाईस। देखिए सवाल नंबर बाईस, जब वस्तुओं को, जब वस्तुओं को अलग-अलग दर पर खरीदा जाता है, जब वस्तुओं को अलग-अलग दर पर खरीदा जाता है तो वो वाले सवाल करेंगे। पुष्पेंद्र का भी आ गया साढ़े बारह। देखिए हमेशा देखो यहां लिखते हैं रुपया, यहां लिखते हैं वस्तु, यहां लिखते हैं रुपया, वहां लिखते हैं वस्तु। देखो पांच रुपए में छह पंखे खरीद करना, देखिए पांच रुपए में छह पंखे खरीद कर छह रुपए में पांच पंखे की दर से बेच दिए जाते हैं। छह रुपए में पांच पंखे की दर से बेच दिए जाते हैं। अच्छा नेट इशू है। अब बताओ प्रतिशत लाभ, देखिए ये आपका क्या है, ये आपका है सीपी और ये आपका क्या है एसपी। तो जब भी इस तरह का सवाल आए तो सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई। देखिए पांच पच्चे पच्चीस, आपका सीपी हो गया पच्चीस, छह छंग छत्तीस, आपका एसपी क्या हो गया, एसपी हो गया छत्तीस। देखो चार सौ चौवालीस नहीं होगा, चौवालीस होगा। देखिए प्रॉफिट कितने का, प्रॉफिट कितने का हुआ, प्रॉफिट परसेंटेज पच्चीस में छ-, पच्चीस का सामान छत्तीस में बेच रहे हो, ग्यारह का लाभ पच्चीस पे, तो सौ पे कितने का दोस्त, पच्चीस चौके सौ, ग्यारह चौके चौवालीस परसेंट, फोर्टी फोर परसेंट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब है, बिल्कुल ग्यारह बटे पच्चीस गुणे सौ, सीधा सीधा आप बोल देंगे चौवालीस परसेंट। ठीक है भैया, बिल्कुल सबलू का, राकेश विश्वकर्मा का, सभी का एकदम सही जवाब आया है। जवाब क्या आया है, चौवालीस परसेंट। ठीक है भैया, चलिए बहुत ही बढ़िया, चौवालीस परसेंट आपका एकदम सही वाला जवाब है। चलिए बढ़ जाते हैं हम लोग सवाल नंबर बारह के बाद सवाल नंबर तेरह की तरफ। सवाल नंबर बा-, सॉरी सवाल नंबर बाईस हम लोगों ने कर लिया है, अब बढ़ सकते हैं सवाल नंबर तेईस की तरफ। चलिए देखते हैं सवाल नंबर तेईस आपका क्या है। तब तक सभी लोग पढ़ के आंसर करेंगे, सभी लोग पढ़ के आंसर करेंगे, पढ़ेंगे और लगाएंगे, करेंगे क्या, करेंगे आंसर। तो सभी लोग भैया आंसर करिए, फटाफट फटाफट आंसर करिए, फिर इसके बाद हम लोग बढ़ सकते हैं अगले सवाल की तरफ। ठीक है, मजा आ रहा है सभी को। <clears throat> देखो बोला है एक फल बेचने वाला कितने प्रतिशत का लाभ हुआ यदि वह एक रुपए में दो नींबू। देखो यहां रुकेंगे रुपया, यहां लिखेंगे वस्तु, सेम सवाल है ना। देखिए एक रुपए में दो नींबू खरीदता है, तीन रुपए में पांच नींबू बेचता है, तीन रुपए में पांच नींबू बेचता है। बताइए ऐसा करता है कि नहीं? एक रुपए में दो नींबू खरीदता है और तीन रुपए में पांच नींबू बेचता है, तो करेंगे क्या? सीधा करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, पांच एक कम पांच, सीपी आया पांच, इधर से तिरछा गुणा, तीन दूनी छह, एसपी कितना आया छह। अब कह सकते हैं कि प्रॉफिट परसेंटेज सीधा निकालेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज मतलब एक का लाभ हुआ है कितने पर, पांच पर, एक का लाभ हुआ है पांच पर, तो सौ पे कितने का होगा, बीस पंचे सौ दोस्त, ट्वेंटी परसेंट मतलब बीस प्रतिशत का लाभ होगा, जो कि ऑप्शन नंबर इजी क्वेश्चन है। कोई बात नहीं सब लोग, हमें सबको सिखाना है, ठीक है। आप पढ़ चुके एक दो बार, कोई बात नहीं, लेकिन देखो सारे आपके रेलवे के एग्जाम में है हुए सवाल हैं, तो मुझे सबको लेकर चलना है। जो बच्चे सीख रहे हैं उनको भी तो सिखाना है। हाँ बिल्कुल भाई, पेपर का लेवल बढ़ेगा, तो अभी हम लोग सीख रहे हैं ना, अभी प्रैक्टिस करेंगे, बिल्कुल चिंता मत करो तुम, बिल्कुल इस बात की चिंता नहीं करोगे। ऐसे सवाल तो एसएससी सीजीएल में आ जाते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं अगले सवाल की, देखते हैं अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है, ठीक है। चलिए लेबल ओबल की बात तो बढ़ाएंगे ही, बिल्कुल चिंता नहीं करना। दिल्ली मेट्रो में आया हुआ सवाल है। देखो एक फल विक्रेता नौ रुपए प्रति किलोग्राम और आम बेचता है तो उसे बीस रुपए की बीस परसेंटेज की हानि होती है, ठीक है भैया। <clears throat> जी बिल्कुल, तुम सुबह की क्लास में नहीं आते, देखो कितने शानदार शानदार सवाल होते हैं। यूपी कल आपको यूपीएसआई, देखो कल मैं जो सुबह की क्लास पढ़ाऊंगा, मैं पढ़ा रहा हूं आपको सुबह की क्लास में पढ़ा रहा हूं मैं आपको टाइम एंड वर्क, तो कल बारी बारी से काम करने वाले सवालों की बात होगी। तो यूपीएसआई में, सीजीएल में, सॉरी यूपीएसआई में, दिल्ली पुलिस में, जीडी और यूपीपी में जितने अच्छे अच्छे सवाल पूछे गए सब करा रहा हूं। देखो बोला गया एक फल विक्रेता नौ रुपए प्रति किलोग्राम आम बेचता है और बीस परसेंटेज की हानि होती है। ये बताइए बीस परसेंटेज की हानि होगी तो कितने में बेचेगा? अस्सी परसेंट में बेचेगा। बीस परसेंटेज की हानि होगी तो अस्सी में बेचेगा, तो नौ रुपए में बेच रहा है। पांच परसेंटेज का लाभ चाहने के लिए कितने में बेचेगा? एक सौ पांच परसेंट में बेचेगा। तो देखो भैया पांच से भाग कर लेंगे सोलह पंचे अस्सी, पांच से भाग करोगे इक्कीस, इक्कीस नवैया, देखो इक्कीस नवैया एक सौ नवासी, नौ एक कम नौ, नौ दूना अट्ठारह, भैया फिर सोलह से भाग करेंगे, सोलह एक कम सोलह दो बचेगा, ठीक है भैया, सोलह एक कम सोलह बचेगा आठ, देखो सोलह एक कम सोलह दो बचेगा, हो जाएगा सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस में तो जाएगा नहीं, तो आपका आ जाएगा ग्यारह दशमलव आठ एक रुपए।
ग्यारह दशमलव आठ एक रुपए होगा भैया, परसेंटेज नहीं होगा, ग्यारह दशमलव आठ एक रुपया होगा, क्योंकि उसने रुपए में पूछा है ना, क्योंकि उसने पूछा है रुपए में। चलिए ठीक है भैया, अच्छा जवाब दे रहे हैं आप लोग। देखिए हम लोगों ने आज 25 सवाल कर लिए हैं, 25 सवाल कर लिए हैं लगभग लगभग एक घंटे में। तो हम लोग बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं हमारा अगला सवाल आपके सामने क्या आने वाला है। देखिए अब ये वाला सवाल देखो, जो वाला सवाल मैंने ये सवाल बताया था, जब भी ऐसा सवाल आए उसी तरीके का लगभग सवाल है। हाँ टाइम एंड वर्क पढ़ रहे हैं बिल्कुल। देखो चालीस एक रुपए में 40 पेन बेचने पर 25 परसेंटेज का घाटा होता है, मतलब नुकसान होता है। 20 परसेंटेज का मुनाफा कमाने के लिए एक रुपए में कितनी पेन बेचनी चाहिए, इस तरीके का सवाल। बिल्कुल भैया टाइम एंड वर्क चल रहा है। देखिए बोला है कि एक रुपए में, देखो एक रुपए में 40 पेन बेचता है तो 25 परसेंटेज की हानि होती है, तो क्या 75 परसेंटेज में बेच रहा होगा? देखिए तरीका सीखिए। देखो एक रुपए में, एक रुपए में 40 पेन बेच रहा है तो 25 परसेंटेज का घाटा हो रहा है, तो 75 परसेंटेज में बेच रहा होगा। अब बोल रहा है कि पच्चीस बीस परसेंटेज का मुनाफा कमाने के लिए एक रुपए में, एक रुपए में कितने पेन बेचनी चाहिए, मुनाफा कितने का है, 20 परसेंटेज का क्या है तो हो जाएगा 120। चलिए भैया अगर आप चाहो तो काट लो 40, 40 तिया 120, 40 तिया 120 और 3 से काटोगे 25 तिया 75, तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, 25 पिन आ जाएगा। देखो एक लाइन में आंसर आ गया, 25 पिन आ जाएगा, एक लाइन में आंसर आ जाएगा। बिल्कुल साइड हो जाएंगे बच्चा, बता लेंगे तब तो साइड होंगे ना। देखिए बिल्कुल देखो मैंने सवाल का पूरा स्क्रीन छोड़ दिया आपके लिए। देखो एक लाइन में आंसर हो जाएगा, इस तरीके के सवाल का आंसर एक लाइन में। 25 पिन, ठीक है भैया, 25 पिन बेचना होगा भैया, 25 पिन। ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम सही जवाब। 36 कौन बोल रहा है, 36 गलत जवाब, 36 गलत जवाब, 25 होगा, 25 होगा दोस्त, 25 होगा। आपने गलत जवाब दिया है, 25 होगा, ठीक है। चलिए एक सवाल शायद और होगा, वो आखिरी सवाल हम लोग निपटा के क्लास को खत्म करते हैं। चलिए एक दो सवाल, दो सवाल हैं। गलत, कहां गलत किए हो भैया, 25 पेन होगा आपका एकदम सही जवाब। देखते हैं, देखो 40 तिया 120, 3 से काटोगे 25 आ जाएगा, तो आपका 25 से कम 25 कितना पेन आ जाएगा, 25। हाँ बिल्कुल आप सही दे रहे हैं, 25 बिल्कुल।
चलो अब बढ़ जाते हैं आखिरी सेकंड लास्ट सवाल। सेकंड लास्ट सवाल करते हैं, उसके बाद हम लोग सवाल सेशन निपटा के खत्म करते हैं, ठीक है। चलिए देखो भैया, बोला है कि 10 वस्तुओं को 8 रुपए में खरीदता है, देखिए सी, और 1.5 रुपए प्रति वस्तु बेच देता है। देखिए सीपी, ये बताओ भैया सीपी, दोस्तों 10 वस्तुओं को 8 रुपए में बेच खरीदता है, तो बताइए वस्तु का 10 वस्तु कितने रुपए में, 8 वस्तु में, तो एक वस्तु कितने रुपए की होगी? 10 वस्तु 8 रुपए में, तो एक वस्तु कितने की हो जाएगी? पांच बटे चार, मतलब एक दशमलव कितने का, पांच चार एक कम चार, एक बचेगा, देखो चार एक कम चार, एक बचेगा और चार दो पांच, ठीक है। 10 वस्तुओं को क्या बोला है, 10 वस्तुओं को 8 रुपए में, एक वस्तु कितने की होगी? एक वस्तु आपकी होगी, 10 वस्तुओं को 8 रुपए में खरीदते हैं, देखो 10 वस्तु 8 रुपए की, देखो 10 वस्तु 8 रुपए की, तो एक वस्तु कितने की, आठ बटे दस रुपए की ना। देखिए आपका सीपी होगा आठ बटे दस, मतलब जीरो दशमलव आठ, आपका सीपी होगा जीरो दशमलव आठ, ठीक है। अच्छा भैया ठीक है, गलत बता के मजा ले रहा था, अरे भाई अब बेच कितने में रहा है, एक दशमलव दो पांच में। बताइए कितने का प्रॉफिट हो रहा है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, पॉइंट एट से एक दशमलव दो पांच, क्या जीरो दशमलव चार पांच का प्रॉफिट हो रहा है, जीरो दशमलव चार पांच का प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट परसेंटेज, ठीक है भैया, प्रॉफिट परसेंटेज देखो कितने का होगा आपका प्रॉफिट हो रहा है जीरो दशमलव चार पांच का, कितने पर, जीरो दशमलव आठ शून्य पर, जीरो से जीरो खत्म आ जाएगा ये, तो भैया काटेंगे बीस, बीस काटेंगे बीस चौके अस्सी, बीस पंचे सौ, दो सौ पच्चीस बटे चार, मतलब चार पंचे बीस, चार संग छब्बीस, छप्पन सहित एक बटे चार परसेंट, छप्पन सहित एक बटे चार परसेंट, बिल्कुल सबलू का एकदम सही जवाब है, बिल्कुल सबलू भैया। चलिए हम आखिरी सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये वाला सवाल सभी लोग फटाफट कॉपी कर लीजिएगा, हम लोग बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ। आखिरी सवाल तो ये अब आखिरी सवाल आपके, ठीक है, कनिष्का आंसर दो भाई, तुम दे दिए, बड़ी अच्छी बात है, कनिष्का के चक्कर में बिल्कुल मत रहो। देखो अब्दुल एक रुपए में नौ के भाव से आम खरीदता है, तो देखिए एक रुपए में नौ के भाव से आम खरीदता है और उसे एक रुपए, एक रुपए में नौ के भाव से खरीद कर दस के भाव में, मतलब एक रुपए में दस के भाव से बेच देता है।
एक रुपए में नौ के भाव से खरीद कर एक रुपए में दस के भाव से बेच देता है, सीधा तिरछा गुणा। तो यहां दस रुपए में खरीद कर नौ रुपए में बेच देगा। देखो एक की हानि हो रही है ना, बताओ लॉस हो रहा है, हानि हो रही है। देखो एक की हानि हो रही है, देखो एक की हानि हो रही है कितने पर, एक की हानि हो रही है दस पर, ठीक है। तो आपका कितने की हानि हो रही है, एक बटे दस मतलब दस परसेंटेज की हानि हो रही होगी। ऑप्शन नंबर डी आपका एकदम सही जवाब है। चलिए बिल्कुल भैया देखो ये बताओ कि एक रुपए में नौ के भाव से खरीदता है और एक रुपए में दस के भाव से बेच देता है, तो दस एक कम दस, नौ एक कम नौ, आपका कितने का हानि होगी, दस परसेंटेज। ग्यारह सहित एक बटे नौ कैसे होगा भाई? फिर से सुनिए, एक रुपए में नौ के भाव से खरीदता है और दस के भाव से बेच देता है। अगर दस के भाव से बेचेगा तो देखो तिरछा गुणा करो, कि तिरछा गुणा करो, दस एक कम दस, नौ एक कम नौ, दस का सामान नौ में बिक रहा है तो एक की हानि हो रही है। हाँ सबलू ने सही जवाब दिया है, दस परसेंटेज आपका एकदम ठीक जवाब होगा। चलिए आज का भाई हम लोगों ने 28 सवाल किए हैं एक घंटे में, बहुत ही शानदार स्पीड रही है आप लोगों की, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल 10% आपका सबलू एकदम सही जवाब है। चलिए हम लोग मिलते हैं कल की क्लास में, सुबह मिलेंगे टाइम एंड वर्क सात बजे और इस टाइम फिर से मिलेंगे प्रॉफिट लॉस लेकर। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूं, जय हिंद।